जल्दी से कनेक्ट कर लेंगे सेशन में। Good morning Pradanya, Divya, Brijpal, everybody hurry up guys, keep on connecting, we are live now. Yes, a very good morning to each and every one of you. सभी लोग यहाँ पर जल्दी से कनेक्ट कर लेंगे। Good morning, good morning, hurry up, keep on connecting. सभी लोग जल्दी से सेशन में आ जाएंगे। A very good morning to each and every one of you. चलिए सेशन को जल्दी जल्दी से सभी लोग शेयर कर दें। जितने जल्दी आप सभी लोग सेशन में आ जाएंगे उतनी जल्दी आप लोगों की मैराथन भी स्टार्ट हो जाएगी। Good morning Priya, Pradanya, Brijpal, Divya, Pranali, everybody, a very good morning to each and every one of you. कैसे हैं आप सभी लोग? Good morning, good morning. सभी लोग सेशन में जल्दी से आ जाइए। देखिए आज का जो सेशन है that is on the marathon on electrochemistry and conductance. देखिए जब भी इस पोर्शन से क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन ऐसा बोलकर नहीं आता कि conductance से आएगा या electrochemistry से आएगा, दोनों में से कहीं से भी क्वेश्चन आ जाता है। तो जो हम यहाँ पर कंसिडर करके चलते हैं electrochemistry और conductance को, तो conductance को as a part of electrochemistry ही मैं मानकर चलती हूँ और जब मैं पढ़ाती भी हूँ तभी भी मैं उसे साथ में ही पढ़ाती हूँ, राइट। चलिए पहले सभी लोग सेशन को hello to each and every one of you, hello Amit, everybody, hello to each and every one of you. Students जल्दी से सेशन को लाइक कर देंगे। मुझे 20 अराउंड लोग दिख रहे हैं बट लाइक्स तो मुझे अभी तक 4 ही नजर आ रहे हैं, तो जल्दी से सेशन को लाइक हिट करेंगे। वीडियो को जल्दी जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग आ जाएं और मैं मैराथन स्टार्ट कर सकूं। जय श्री कृष्णा आशुतोष, जय Shri Krishna to each and every one of you. उसके साथ साथ जय हिंद। सभी लोग आपके सबके कमेंट्स मुझे नजर आ रहे हैं, आप सभी लोग डायरेक्टली जल्दी से सेशन में कनेक्ट करें ताकि मैं यहाँ से सेशन को आगे बढ़ा सकूँ। Good morning Jasmine, everybody, a very good morning to you all. How are you all guys? कैसे हैं आप सभी लोग? कैसे हैं आप सभी लोग? जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। ठीक हैं? Yes ma'am, hello, hello to each and every one of you. चलिए good morning Kalpana, Jasmine, everybody. सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे एंड then यहाँ से मैं सेशन को स्टार्ट करूंगी। I am waiting for just 1 minute ताकि सभी लोग यहाँ पर कनेक्ट कर लें। Hello, hello to each and every one of you guys. जितने भी लोग वॉचिंग है सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे एंड यहाँ से हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। ओके, सो चलिए सेशन को यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग। चलिए सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन अबाउट my self, जो भी स्टूडेंट्स यहाँ नए हैं ये उनके लिए है। Good ma'am, waiting for this class. और लेट आए क्या है क्वेश्चन? आप वेट कर रहे थे और आप ही लेट आए हो, राइट? कहाँ थे इतनी देर से? चलिए सभी लोग आ जाइए सेशन में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे और शेयर। चलिए, so little bit introduction about myself. Myself Lekhanshu Singh, I have cleared IIT JAM exam, cleared UMSC entrance exam, qualified CSIR NET, 3 times GATE qualified, 3+ years of teaching in NET.
तो ये आप लोगों के लिए एक छोटा सा कह सकते हैं बायोडाटा, एक इंटरव्यू आप लोगों के लिए। चलिए, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, देखो ये मिस मत करना आप। मेरा टाइम टेबल, ठीक है, मेरी क्लास कब कब होती है। आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो कि मैम क्लास कब हुई, हमें पता नहीं चला, और फिर ऐसे कमेंट्स भी आते हैं कि मैम आपने क्लास ली और हमें पता नहीं चला, ऐसा क्यों हुआ मैम, हमारे पास लिंक क्यों नहीं आया मैम। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन पे देख लेना है। एप्लीकेशन पे मेरी क्लास 4 PM पर होती है ट्यूसडे एंड थर्सडे। ये मैं फ्री सेशन का टाइम टेबल बता रही हूँ, फ्री का। पेड कोर्स का टाइमिंग फिक्स रहेगा। ये आपकी जो मैं फ्री क्लासेस लेती हूँ जिसके लिए आपको पेड सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है, वो मेरी 4 PM पर होती है ट्यूसडे एंड थर्सडे को। और यूट्यूब पर हमारी क्लास 11 AM को होती है मेरे साथ मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे। और स्टूडेंट्स आपको एक चीज़ बता दूं, एप्लीकेशन पे भी हम 150 क्वेश्चन और 60 डेज मैराथन वहाँ पर चल रही है, तो अगर किसी को प्रिपरेशन करनी है तो वो पूरी प्लेलिस्ट फॉलो कर सकता है ऐप पर, ठीक है। चलिए, उसके बाद अब हम यहाँ से आगे बढ़ जाते हैं ऑन the next thing, जो मेरा टेलीग्राम का चैनल नेम है that is chemistry by Lekhanshu ma'am, और ये उसका लिंक है और आपको मिल जाएगा डायरेक्टली। आप जैसे ही जाओगे टेलीग्राम पे टाइप करोगे आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग अब आप लोगों के लिए व्हाट्सएप पर भी आ चुके हैं for the assured selection in the upcoming CSIR NET 2023 exam। आप लोग अपना व्हाट्सएप ग्रुप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डेली यूट्यूब क्लास कब हो रही है, कोई भी एग्जाम रिलेटेड अपडेट है, कोई लाइव डाउट सेशन है, कोई क्विज है, PDF है, ई बुक चाहिए, जो भी है वो सब कुछ इस पर मिल जाएगा, राइट। सो सारी प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन है ये, यहाँ पर जाके ज्वाइन कर लेना। और लिंक कहाँ मिलेगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Okay, good morning ma'am, hope you are doing good. Yes Jasmine, okay. Student सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे। देखिए थोड़ी सी एनर्जी यहाँ पर दिखानी है एंड अब हम यहाँ से क्वेश्चंस के साथ बढ़ेंगे। देखिए सबसे पहली बात तो ये पहली electrochemistry की क्लास नहीं है जो मैं आप लोगों के साथ ले रही हूँ। उससे पहले मैंने बहुत सारे electrochemistry के सेशंस लिए हुए हैं। आप डालोगे electrochemistry marathon by Lekhanshu ma'am, आपको और भी सेशंस नजर आ जाएंगे। प्लस मैंने ये सिमिलर क्लास, ओके मुझे आप लोगों के रिएक्शंस नजर आ रहे हैं, ओके। प्लस मैंने आप लोगों की क्लास ली हुई है एप्लीकेशन पे भी, वहां पर भी मैंने क्वेश्चंस कराए थे। तो प्लीज़ जो पुराने सेशंस हुए हैं उन्हें छोड़ मत दिया करो, क्योंकि electrochemistry वही है, डेली कोई नई रिसर्च नहीं हो रही है। बट आज के सेशन में मैं कौन से क्वेश्चन कराऊंगी, मैं हमेशा न्यू क्वेश्चंस लेकर आती हूँ, राइट। तो नए क्वेश्चंस मुझे ढूंढने पड़ते हैं, बनाने पड़ते हैं। तो इस बार मैंने जो क्वेश्चंस हैं ये आपके जो रिसेंट, क्योंकि अब हमारा नेट का एग्जाम पास आ गया है, तो इसी बार जो 2022 का पेपर था उसके क्वेश्चंस मैं आप लोगों को सॉल्व कराऊंगी आज के सेशन में। तो कितने लोग तैयार हैं मेरे साथ 2022 का पेपर सॉल्व करने के लिए? पहले तो यस मैम, नो मैम कुछ रिएक्शन कर दो। और ये जो लोग देख रहे हैं सेशन को, यार कंजूसी मत करो, लाइक्स में लाइक कर दो, शेयर कर दो चैनल को, ठीक है। चलिए तैयार हैं सभी लोग? कमेंट्स कहाँ पर है? रेनू जी मैम, ब्रिजपाल, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर सेशन को। पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, जो अभी आपका जून 2022 का पेपर हुआ था उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था। आपको गिवन था the limiting molar conductivities, आपको लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटीज गिवन है एट 25 डिग्री सेल्सियस, क्लियर है। और फ्यू आयनिक कंपाउंड्स, इस टेबल में आपको क्या गिवन है, ये molar conductance, limiting molar conductance क्या होती है, molar conductance at infinite dilution बोलते हैं हम इसे, तो यानी कि इसे हम इस तरीके से डिनोट करते थे। ये मैंने आपको थियरी में भी पढ़ाया था, यस I think याद होगा ये थोड़ा बहुत सा, यस लाइक कर दिया मैम, गुड। चलिए आगे बोल रहा है कि आपको निकालनी है लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। आपको क्या निकालनी है, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है AgI के लिए, इस आयनिक कंपाउंड के लिए, जब आपको तीन आयनिक कंपाउंड का डेटा गिवन है और एग्जाम में ये ऑप्शंस आपको मिले थे, तो कैसे सॉल्व करेंगे और आंसर क्या होगा, एनीबडी, राइट। अब तो एग्जाम बहुत ही नियर बाय है, अब तो आपको क्वेश्चंस आने चाहिए, तो कोई है जो इसका आंसर कर सकता है? Anybody of you who can solve out this question? कोई भी ऐसा है जो सॉल्व कर सकता है तो जरूर कर दीजिए। स्क्रीन विजिबल है, किसी को विजिबिलिटी का इशू है मुझे बता सकते हैं। एनी डाउट टू एनीबडी, किसी को क्वेश्चन यहाँ पर नहीं आ रहा है, आ रहा है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। थोड़ा सा साइड हो जाऊं, चलिए ओके। तो I think comment section में मुझे नहीं लग रहा है स्टूडेंट्स को आंसर आ रहा है, तो कैसे करेंगे देखिए इस क्वेश्चन को। ये अभी 2022 का 4 मार्कर क्वेश्चन था। देखिए आपको NaI के लिए डेटा गिवन है, तो देखिए मोलर conductance मैंने आपको बताया था एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन हम क्या बोलते हैं कि जो आयंस हैं वो एक दूसरे के इररिस्पेक्टिव मूव करते हैं, राइट। कि लेट सपोज से दो आयंस हैं, अगर ये आपका कैटायन है लेट सपोज से, और ये इसके बगल में एक अनायन है, राइट। तो हम मान के चलते हैं कि ये दोनों के बीच में अब जो फोर्स ऑफ इंटरैक्शन है वो कितना है, जीरो, कि ये एक दूसरे को कोई इन्फ्लुएंस नहीं करते और दोनों ions independent of each other move करते हैं, राइट। तो अगर मुझे सोल्यूशन की यहाँ पर लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है तो मैं डायरेक्टली दोनों आयंस की सेपरेटली ऐड कर सकती हूँ। तो यानी कि NaI का जो डेटा है वो क्या गिवन है, molar conductivity of Na positive plus molar conductance at infinite dilution for I negative, right. NaI का डाटा इसी तरीके से तो निकलेगा, I Na positive का जोड़ दो और I negative का जोड़ दो, दोनों आयंस की सेपरेटली आपको जोड़नी है। यहाँ पर ये वैल्यू कितनी है 12.69, ये वैल्यू कितनी है 12.69 है। दूसरा सेट देखो यहाँ पर क्या है NaNO3, तो इसकी मोलर conductance कितनी है देखिए, Na positive plus molar conductance of NO3 negative, that is our nitrate ion. Clear है? ये कितना है वैल्यू, 12.16 गिवन है। क्लियर है, 12.16। फिर आपको क्या गिवन है, AgNO3 के लिए डेटा गिवन है, AgNO3। जरा देखिए, Ag positive plus molar conductivity at infinite dilution for NO3 negative, value कितनी है ध्यान से देखिएगा, 13.34। क्लियर है? अब एक चीज यहाँ पर देखिए सभी लोग, आपको निकालना किसके लिए है, आपको AgI के लिए निकालना है, यानी कि Ag plus और I negative को जोड़ दूं। वेरी गुड, उनका भी आंसर ये आ गया, बिल्कुल सही है। ठीक है, Ag plus plus I negative को जोड़कर AgI बन जाएगा, मतलब हमें किन दोनों का चाहिए यहाँ पर, ये रहा और ये रहा, बाकी हमें चाहिए नहीं, राइट। तो यानी कि अगर ये दोनों चाहिए तो इन दोनों को तो हमें ऐड करना होगा, और अगर मैं इस वाली इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो देखिए माइनस Na positive से प्लस Na positive cut जाएगा, यहाँ पर भी माइनस आ जाएगा। अगर इस इक्वेशन को माइनस करेंगे, क्या किया मैंने, ये इक्वेशन 1 थी, ये इक्वेशन 2 और ये इक्वेशन 3 ले ली, राइट। तो 1 और 3 को जोड़ दो और 2 को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो देखिए माइनस NO3 negative और प्लस NO3 negative ये कट जाएगा, क्या बचेगा, plus molar conductivity of Ag positive and यहाँ पर किसकी, I negative की आ जाएगी, यस और नो। Ag positive की आ गई यहाँ से and plus molar conductivity at infinite dilution for I negative, and ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वाली और ये वाली इक्वेशन आपने जोड़ी है तो 12.69 प्लस 13.34, और इस वैल्यू में से आपको क्या कर देना है, माइनस कर देना है, किसको, इस वाले को माइनस करना है, क्योंकि ये इक्वेशन आपने माइनस किया तो माइनस 12.16, तो सॉल्व करोगे तो आंसर कितना आएगा, 13.87, 13.87 ये आपका यहाँ से आंसर आएगा, 13.87, 13.87। क्लियर है, यस और नो? किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता सकता है। ये क्वेश्चन आपका लास्ट टाइम ही अभी जो रिसेंटली नेट हुआ था उसमें आया हुआ क्वेश्चन है, राइट। सिंपली क्या करना होता है, आपको देखना होता है आपको कौन से आयंस चाहिए। जो आयंस चाहिए वो तो ऑब्वियसली प्लस में ही रहेंगे, तभी आप Ag plus और I negative को जोड़ पाओगे। तो उन दोनों इक्वेशन को जोड़ दिया और जो बाकी नहीं चाहिए थे उन्हें क्या कर दिया, माइनस कर दिया। इस हिसाब से आपको यहाँ पर बिठानी होती है इक्वेशंस। क्लियर है? तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, इक्वेशंस के फॉर्म में लिख देना है। फिर देखिए किन को जो जो चीज़ें चाहिए ऐड कर लो, जो जो नहीं चाहिए देख लीजिए सब्ट्रैक्ट करके वो माइनस हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, एंड इस तरीके से आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन भी जून 2022 का है, बट ये क्वेश्चन मैंने आपको इस तरह का क्वेश्चन कई बार कराया हुआ है, राइट। ये क्वेश्चन मैंने आपको पेड कोर्स में भी कराया हुआ है, ये मैंने अभी फ्री क्लास में भी रिसेंटली कराया था, और जो आपका score booster paid crash course चल रहा है वहां पर भी हुआ था। ठीक है, चलिए यहाँ से इस क्वेश्चन को करिए।
आपको डेटास गिवन है, मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देती हूँ यहाँ पर वैल्यूज को, देखिएगा क्या गिवन है आपको। टेम्परेचर गिवन है, इस टेम्परेचर पे आपको E naught Fe+3 से Fe+2 का डेटा गिवन है। मैं डिक्टेट कर रही हूँ, अगर सॉरी Fe+3 से Fe का डिक्टेट कर रही हूँ, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा एग्जैक्टली। आयरन +3 से आयरन बन रहा है, डेटा क्या है -0.04 वोल्ट। आयरन +2 से आयरन बन रहा है, -0.44 वोल्ट वैल्यू है। आपको टेम्परेचर बताना है जिस पर Fe+3 से Fe+2 बनेगा, ये वाला टेम्परेचर आपको बताना है, ठीक है। और देखिए यही देखिए कई सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट होता है मैम हिंदी में क्वेश्चन नजर आएंगे या नहीं, तो आप देख सकते हो क्वेश्चन के साथ उनकी हिंदी भी होती है, तो आपको वहां पर ऐसा कोई दिक्कत नहीं आने वाली है कि क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश में आ रहा है, हिंदी में भी क्वेश्चन दिखेगा। क्लियर है? यस अनिका बिल्कुल सही पहचाने हैं, क्वेश्चन को करेंगे और बताएंगे कैसे होगा आंसर। बिल्कुल अनिका, आप लोगों के कमेंट्स नजर आ रहे हैं। Hello ma'am, can you make a on easy calculation for biology? Okay, क्या आप मतलब how to do easy calculations. देखिए मैंने आप लोगों को बताया है कैलकुलेशंस देखिए उतनी ज़्यादा इजी हो जाएंगे जितना ज़्यादा आप न्यूमेरिकल्स लगाओगे पार्थ। अभी मैं आपको एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगी, आपकी कैलकुलेशन तभी इजी होगी जब आप बहुत ज़्यादा कैलकुलेशंस करना शुरू करेंगे, क्योंकि ऐसे कोई ऐसा चीज़ ही ट्रिक नहीं होती, बट जब आप कैलकुलेशंस करने लग जाते हो ना तो आपको समझ में आता है यार इस चीज़ को मैं ऐसे घुमा सकता हूँ और इस चीज़ को मैं इधर से मोल्ड कर सकता हूँ, तो वो चीज़ें आपको खुद ही ट्रिक समझ में आने लगेंगी। डी आंसर होगा मैम। चलिए देखते हैं इसके आंसर क्या बनेगा। यहाँ पर आपको वैल्यू किसकी गिवन है, देखिए E naught of Fe+3 से Fe की वैल्यू कितनी है जरा देखिए, this value is equal to -0.04 volt. Clear है। Then अगर हम बात करें E naught value of iron +2 से आयरन, तो एक बात बताइए जरा, यहाँ पर हमें आयरन +3 से +2 बनाना है, तो +3 इधर है तो +2 हमारा इधर आना चाहिए। तो मैं इस स्टेप में ही पहले इस इक्वेशन को पलट लूं, राइट। मुझे +2 से Fe reduction वाला दे रखा है, मुझे Fe +2 इस साइड चाहिए, तो मैं इसे ऑक्सीडेशन वाले इसका लिख लूं डायरेक्ट ही इस स्टेप में, राइट। तो मैंने इसे लिख लिया E naught of Fe से Fe +2, और इसके लिए जो E naught की वैल्यू साइन बदल जाएगा, पलट जाएगा, क्या आ जाएगा +0.44 वोल्ट। क्लियर है आप लोगों को या नहीं? ठीक है, मैंने जस्ट क्या किया है देखिए, आयरन +3 से आयरन बन रहा है और आयरन से आयरन +2, तो देखिए इस इक्वेशन में कौन सी साइड होगा, प्रोडक्ट साइड, और इस इक्वेशन में आयरन किस साइड है, रिएक्टेंट साइड है, आयरन से आयरन +2 बन रहा है, तो इससे ये कट जाएगा, राइट। हमें नेट क्या मिलेगा यहाँ से, E naught of Fe +3 से Fe +2, यस और नो, क्लियर है? यहाँ पर अगर आप देखोगे तो वैल्यू कितनी है, -0.04 वोल्ट, क्लियर है। इनटू कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का चेंज है, यहाँ पर मैंने बताया था 3 इलेक्ट्रॉन का चेंज है, तो आप इंटू 3 कर देंगे। प्लस अगेन यहाँ पर देखिए कितने इलेक्ट्रॉन्स का चेंज है, 2 इलेक्ट्रॉन का, तो क्या आएगा 2 into 0.44 plus 2 into 0.44। एक सेकेंड, यहाँ स्पेस थोड़ा सा कम बचा है, इसको मैं इधर लिख रही हूँ नीचे, ठीक है। -0.04 इंटू 3, राइट, प्लस इधर कितने इलेक्ट्रॉन्स का चेंज था, 2 इलेक्ट्रॉन का चेंज था, 2 into 0.44 divided by overall reaction हमारी कौन सी है, ये वाली, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज है, 3 से 2 गया, 1 इलेक्ट्रॉन का चेंज है, तो डिवाइडेड बाय 1। तो मैंने आपको यहाँ पर फॉर्मूला लिखवाया था E naught of half cell calculation का कैसे निकालते थे, N1 E1, right, plus number of electrons in second, so यहाँ पर आएगा N2 plus N2 E2 and divided by N। यहाँ पर N क्या है, number of electrons involve in overall equation. तो -0 पॉइंट कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज था, 3, तो 3 इंटू -0.04 प्लस 2 इलेक्ट्रॉन का चेंज है तो 2 इंटू 0.44 डिवाइडेड बाय इस जो ओवरऑल इक्वेशन हमें निकालनी है वो ये है, यही हमें फाइंड आउट करना है। यस, यहाँ पर देख सकते हो आप, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज है, 1 इलेक्ट्रॉन का चेंज है, तो डिवाइडेड बाय 1। तो 0.88 माइनस 0.12 करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से 0.76 आ जाएगी, क्लियर है। तो करेक्ट आंसर ये बनेगा आपका 0.76। क्लियर है आप लोगों को? यस मैम, क्लियर है। किसी को कोई डाउट है? I think कोई डाउट नहीं है। जी मैम क्लियर है, ओके चलिए, वेरी गुड, वेल एंड बहुत ही बढ़िया है। चलिए ये क्वेश्चन 4 मार्क्स का 2021 का 4 मार्क्स का क्वेश्चन था ये।
इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे सभी लोग, जल्दी से करेंगे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट। 4 मार्क्स का सवाल था ये आपका एग्जाम में, क्लियर है? मैं साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस कराते चल रही हूँ ताकि बाद में कोई डाउट ना रहे कि मैम कैसे क्या करना है। सभी लोग ध्यान से देखते रहेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, मैं डायरेक्टली आपका जो नेट में जिस तरह का क्वेश्चन था वैसे ही लेकर आई हूँ। ऑप्शंस ये थे, ऑप्शन आईडी आपको टिक करनी होती है कौन सी ऑप्शन आईडी सही है, सारी ऑप्शन आईडीज हैं। जल्दी से इस क्वेश्चन को करके बताएंगे कैसे करोगे आप लोग। जो लोग बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं वो उतना ज़्यादा पार्टिसिपेट करें सारे मैराथन्स में, प्रैक्टिस सेशन में, ताकि आपको समझ आए कि कैसे एक्चुअली क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। क्वेश्चन से बचकर कभी भी कैलकुलेशन नहीं सीख सकते आप लोग, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यस, आपने देखा होगा जितने भी हंटर्स होते हैं, राइट, अगर कभी आप हंटिंग करने जा रहे हो, अगर आपने कभी कहते हैं ना कि हंटिंग करी ही नहीं है तो आप एक अच्छे हंटर कैसे हो सकते हो, राइट। सिमिलरली जब आपने कैलकुलेशंस करी नहीं, आपकी कैलकुलेशंस कैसे ईजी बन सकती हैं, कैसे स्मूथ हो सकती है, ठीक है। सभी लोग सेशन को जितने भी देख रहे हैं सेशन को लाइक कर देंगे भाई, लाइक करने में कंजूसी नहीं करेगा कोई भी। जब टीचर्स क्वेश्चन कराने में कोई कंजूसी नहीं कर रहे हैं तो आप लोगों की तरफ से लाइक में कंजूसी नहीं आनी चाहिए। जल्दी से इस क्वेश्चन को बनाकर बताएंगे क्या होगा। चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पर एक हिंट बताती हूँ आपको गिवन क्या क्या है, ठीक है। हाईलाइट कर लेते हैं जो जो गिवन है यहाँ पर, ठीक है। गिवन है ये सेल, आपको ओवरऑल सेल गिवन है, ये रहा आपका सेल। इसके लिए आपको E not, इस सेल के लिए आपको E not की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है, निकालनी नहीं है, ये गिवन है, ठीक है। जो गिवन डेटा है वो मैं हाईलाइट करवा रही हूँ यहाँ पर। आपको change in EMF with respect to temperature given है। Change in EMF with respect to temperature क्या कहलाता है जरा मुझे बता दो। टाउ, राइट, टाउ ये आपका temperature coefficient with respect to change in EMF, तो इसे हम टाउ से डिनोट करते हैं। उसकी वैल्यू कितनी है, -6.5 इंटू 10 की पावर -4, 4 इधर है, 10 की पावर -4 है, और ये नेट में एज it is आया था। तो देखिए कई बार क्या होता है कि हम समझने में गलती कर देते हैं, 10 की पावर -4 है, बच्चा 4 देखता नहीं है, या फिर ये यहाँ पर 4 छोड़ देता है और सोचता है 10 की पावर -1 होगा। तो ये गलतियां नहीं करनी है, ठीक है। पूरे क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखना है। वहां पर इसी तरीके से गिवन था 10 की पावर -4 वोल्ट पर केल्विन, टेम्परेचर गिवन है, डेल्टा एच निकालना था किलो जूल पर मोल में, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे जरा निकाल के बताइए। यस मैम, करें सॉल्व इसे।
मैं बीच में तो नहीं आ रही स्क्रीन के, दिख रहा है सबको क्वेश्चन? सॉल्व कीजिए। देखिए इसका फॉर्मूला मैं लिखवा देती हूँ ज़रूर। इसका जो फॉर्मूला वो क्या होता है, डेल्टा एच, ठीक है चलिए, फॉर्मूला होता है delta H is equal to minus NFE cell plus NFT into tau. तो बेसिकली ये क्वेश्चन कैलकुलेशन बेस्ड था और इस साल नेट में जब क्वेश्चन आया था तो कैलकुलेटर गिवन था। इस वाले साल में लास्ट टू लास्ट ईयर का है, जो अभी मतलब लास्ट टू लास्ट ईयर तो नहीं है, लास्ट ईयर ये पेपर हुआ था, बट दो अटेम्प्ट, लास्ट अटेम्प्ट से पहले वाला अटेम्प्ट है, राइट, जो आपका जनवरी अराउंड हुआ था उस वाले अटेम्प्ट का क्वेश्चन है ये। देखिए आपको यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सबसे पहले एन की वैल्यू चाहिए। अब देखिए इसके लिए आपको पूरी इक्वेशन लिखने की जरूरत नहीं, अगर कोई समझदार बच्चा है तो वो इतना यहाँ से देख सकता है कि CD 0 oxidation state में 0 से +2 जा रहा है तो कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज है भाई, 2 इलेक्ट्रॉन का चेंज है। यस, Ag से AgCl, तो यहाँ पर कितना एक इलेक्ट्रॉन का चेंज है। तो ओवरऑल इक्वेशन जब आप फुल सेल की इक्वेशन लिखोगे तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज रहेगा, 2। अगर ऊपर वाले इक्वेशन में 2 इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं और नीचे में 1, तो इक्वेशन बैलेंस करने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करोगे, राइट। तो ओवरऑल इक्वेशन में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम रहते हैं फुल सेल में, तो यानी कि यहाँ पर n की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2, यहाँ से देखकर हम बता सकते हैं। इनटू फैराडे की वैल्यू कितनी लेते हैं, 96500, 96500 कूलम्ब। E not की वैल्यू आपको गिवन है 0.675 वोल्ट, 0.675 वोल्ट, क्लियर है। प्लस आगे क्या है, NFT tau, क्या है आगे, NFT और टाउ। तो देखिए यहाँ पर आपको N की वैल्यू दोबारा रिपीट हो जाएगी, 2 into 96500 into temperature कितना है 300 केल्विन इंटू टाउ, टाउ कितना गिवन है आपको -6.5। तो देखिए एक बार देखिए ये प्लस माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा जब आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करोगे, तो ये माइनस ही लिख दूं मैं, इंटू 6.5 इंटू 10 की पावर -4। अब इस कैलकुलेशन को आसान कैसे करेंगे, देखिए हाँ 96500 कूलम तो सही है, बट अब आप इस कैलकुलेशन को आसान कैसे करोगे ये मुझे बता दो। How are you going to ease out this calculation? एक तो मेथड है कि आप पहले सबको मल्टीप्लाई करो, फिर उसके बाद इधर सबको मल्टीप्लाई करो, then दोनों को माइनस कर दो। यस, दूसरी अप्रोच क्या हो सकती है इसे सॉल्व करने की, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग हम लगा सकते हैं। जो एक स्टूडेंट ने पूछा भी था ना कि मैम ईज कैसे करना है, कि कैसे हम इजी कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से, यहाँ पर भी 2 इंटू 96500 है, यहाँ पर भी 2 इंटू 96500 है। इसे मैं कॉमन निकाल लूँ Delta H is equal to -2 into 96500, ये मैंने यहाँ से कॉमन निकाल लिया, ठीक है। अब देखिए मैंने क्या क्या कॉमन निकाल लिया, जरा मैं हाईलाइटर से हाईलाइट, ये 4 नंबर का सवाल था। देखो जिसकी कैलकुलेशन फास्ट है वो इस बच्चे ने क्वेश्चन कर लिया था, और जिसकी स्लो है वो बैठा ही रहेगा। ये देखिए, तो माइनस मैंने यहाँ से कॉमन निकाला। अब क्या बचा है देखिए, इसके पास बचा 0.675, राइट। अगर आपने माइनस के साथ निकाला तो यहाँ पर आ जाएगा आपका प्लस 300 इंटू 6.5 इंटू 10 की पावर -4, यस और नो। इसे सॉल्व करके मुझे बताइए कितनी वैल्यू आई आप लोगों की, जल्दी से ऑर्डर करके कॉमन लेकर, ठीक है। अब मुझे बताइए सॉल्व करने पर कितना आएगा, 0.675 प्लस 300 इंटू 6.5, ये 1950 कुछ बना होगा आपका। 300 इंटू 6.5 1950 कुछ बना है या नहीं बना है, बोलिए गाइस, सुन रहे हो आप सभी लोग या नहीं? 1.44, यहाँ पर 1.44 दिख रहा है आपको कहीं? प्रदन्या 1.44 कहीं दिख रहा है आपको? इसे सॉल्व करना है भाई, 0.675 into this plus 300 into 6.5 कितना बना, 1950 वैल्यू आई होगी भाई, आई है या नहीं, कुछ बोलोगे मुंह से जी। इंटू 10 की पावर -0.4, 10 की पावर -4 है तो कितना आ जाएगा, 0.195 आ जाएगा। 0.195 प्लस 0.675 कितना हो जाएगा यहाँ से अप्रोक्सीमेटली वैल्यू, हाँ -168 आ जाएगा रिजल्टेंट, राइट, क्लियर है। इसे सॉल्व कर लेना, देखो -2 इंटू 96500, यहाँ से आप इसे सॉल्व करोगे 0.675 प्लस इसे सॉल्व करोगे क्या बनेगा यहाँ से 0.195 बनेगा। यहाँ से आप इन दोनों को 0.195 है, ये क्या है 0.195, ठीक है। एंड आप then इससे मल्टीप्लाई कर देना इन दोनों को जोड़कर, तो ये वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 168 के इक्वल आएगी। इसे कैलकुलेशन कर लेना यहाँ से, जो आंसर आएगा आप लोगों का ए ऑप्शन आया है, ए आया है, राइट, यस। 1950 10 की पावर -4 भी है ना, तो पॉइंट आ जाएगा 0.195, राइट। सो 2.625 वहां से बनेगा, ठीक है, क्लियर है ये।
2.625। अरे यार आप लोगों ने तो कैलकुलेशन करने में इसको कैलकुलेट करके क्या आ रहा है गाइज? यस मैम अनिका, यही आंसर आया है या नहीं आया है? अनिका यही आंसर आपका आया है या नहीं आया है, ये मुझे बता दो। मधुमिता 168 आया है। 2.625 बताओगे क्या आया है? 2.625 आपका क्या आया है ये मुझे बताओगे? यस मैम क्लियर है, अच्छा चलो ठीक है, वेरी गुड। आप लोग भी बहुत अनप्रेडिक्टेबल हो भाई। चलिए इस क्वेश्चन को कीजिए, नेट जून 2019 का क्वेश्चन है। मैं प्रीवियस ईयर 3-4 साल के क्वेश्चन करा दूंगी यहाँ से, इस क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। यही आया था, ओके चलिए गुड। The chemical potential आपको म्यू बताना है of a 2 molar Na2SO4 solution, जिसे हमने एक्सप्रेस किया है in terms of mean ionic activity coefficient gamma plus minus. Important question है, 4 नंबर में ये आया हुआ है, ठीक है। यस ओके जास्मिन, ठीक है, ये क्वेश्चन 4 मार्क्स में आया हुआ है और one of the important question है। मैं आज सारे थोड़े वही क्वेश्चंस करा रही हूँ जो 4 मार्क्स में प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, कि एटलीस्ट आप उन्हें अच्छे से एग्जाम में करके जाओ और अपना जो 4 मार्क्स का सवाल है वो क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व करके एटलीस्ट उतने मार्क्स आप अपने बना लो। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? देखिए टाइम वेस्ट करने के लिए हमारे पास सेशन में ज़्यादा टाइम है नहीं, तो मैं आपको फॉर्मूला बता देती हूँ, उसके बाद स्टार्ट करना। केमिकल पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है? Chemical potential is equal to standard value plus RT ln AI, that is activity, right. Ln A लिखते हैं हम यहाँ पर। और एक्टिविटी कैसे निकालते हैं? एक्टिविटी किसके इक्वल होती है? Concentration of cation into activity coefficient, mean ionic activity coefficient, and उसकी पावर क्या होगी यहाँ पर m, जो भी आपकी स्टोशियोमेट्री है, राइट। एंड सिमिलरली यहाँ पर अनायन की concentration, mean ionic activity coefficient और पावर क्या होगी, जो भी यहाँ पर आपकी पावर है, जो स्टोशियोमेट्री होगी अनायन की, राइट। तो अब आपको इस फॉर्मूले को यूज करके मैंने एक तरीके से सारी चीजें आपके सामने रख दी है। अगर आपको अब निकालना आता है तो आप इस क्वेश्चन को कर लोगे, बट अगर आपको कैलकुलेशन ही नहीं आती आप नहीं कर पाओगे, राइट। ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, ध्यान से देखिएगा। Na2SO4 solution की अगर मैं यहाँ पर बात करूं, राइट, तो यहाँ पर क्या बनेगा देखिए, 2Na positive plus एक सल्फेट आयन Yes और नो, क्लियर है? यहां से अगर आपको केमिकल पोटेंशियल 2 मोलर गिवन है, ये इनिशियल कंसंट्रेशन थी जब ये वाले आयंस नहीं होंगे, राइट, बट जब रिएक्शन फिनिश होगी, जैसे ही आयंस जाएंगे सोल्यूशन में, क्या होगा, ये अपने रिस्पेक्टिवली Na2SO4 completely break कर जाएगा इन दोनों में। तो यहाँ पर एक से कितने आयन बने, 2 बने, तो 2 मोलर से कितने बनेंगे, 4 मोलर कंसंट्रेशन हो जाएगी, राइट। और यहाँ पर अगर एक से एक बना है तो 2 से कितने बनेंगे, 2 मोलर, तो इस अनायन की कंसंट्रेशन कितनी आ गई, 2 मोलर आ गई। क्लियर है? तो एक्टिविटी देखो कैटायन और अनायन की क्या आ जाएगी, कंसंट्रेशन ऑफ कैटायन कितनी है, 4 इंटू गामा प्लस माइनस, ठीक है, m to the power m, stoichiometry कितनी है कैटायन की, 2 है, तो यानी कि 2 आ जाएगा। सिमिलरली अनायन के लिए कंसंट्रेशन है 2 into gamma plus minus, power कितनी आ जाएगी, 1 आएगी क्योंकि स्टोशियोमेट्री 1 है। अब देखिए यहाँ पर कहीं भी 4 के टर्म में नहीं है, ठीक है, यहाँ पर 5 है, 3 है, क्या है देखिए। तो एक तरीके से मैं 4 को लिख सकती हूँ 2 की पावर 2 और एक और पावर 2 है, तो ये क्या हो जाएगा, 2 की पावर 4 एंड इंटू 2 की पावर 1, तो यहाँ से 2 की पावर 5 आ जाएगा, इंटू गामा प्लस माइनस का स्क्वायर है और वहां पर 1 है, तो गामा प्लस माइनस का क्यूब। क्या आपकी एक्टिविटी ये आ गई? ठीक है, ध्यान से सोच लो इतना आपको समझ में आया है या नहीं, क्लियर है? ये क्वेश्चन मैंने कराया भी हुआ है एंड I think अब आपको समझ में आ जाना चाहिए। यस मैम, क्लियर हो गया होगा, चलिए वेरी गुड। अब यहाँ पर क्या करेंगे देखिए, mu is equal to mu naught plus R T L N, L N के साथ जस्ट पुट कर दो, 2 की power 5 into gamma plus minus 3, अब टू the power 3, तो देखिए L N A into B को कैसे लिख सकते हो, L N A plus B, तो mu is equal to mu naught plus R T L N 2 की power 5 plus R T L N gamma plus minus 3। अब देखिए एल एन एक्स की पावर एम किसके इक्वल होता है, ये पावर आगे आ जाती है, ये इक्वल होता है एम एल एन एक्स के, राइट। तो यानी कि ये जो 5 है ये आगे आ जाएगा, क्या बन जाएगा, mu naught plus 5 R T L N 2, and ये जो 3 है ये आगे आ जाएगा तो क्या बन जाएगा, plus 3 R T L N gamma plus minus, ये वाला एक्सप्रेशन बन जाएगा या नहीं? क्लियर है, समझ में आ गया आप लोगों को या नहीं? किसी को कोई डाउट है? स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। और अभी भी जो लोग लाइक नहीं कर रहे हैं भाई, थोड़ा सा अपनी आंखें खोल लें, ठीक है। चलिए यस, मैं साइड हो जाऊँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अगले क्वेश्चन पे चलेंगे यहाँ पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वेरी गुड, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपका नेट जून 2016 में आया हुआ है। देखिए ये आयनिक स्ट्रेंथ पे स्टार मार्क कर लो, ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं नेट में, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आते हैं। Ionic strength, activity coefficient, conductance निकालने वाले, then आपका E naught based questions, Nernst based question. तो ये कुछ पेट क्वेश्चन है जो आते ही आते हैं एग्जाम में, तो इनको हमें एटलीस्ट अच्छे से करके जाना है। साइड प्लीज, अच्छा मैं साइड हो जाऊँ, ठीक है। प्रणाली, आपको आयनिक स्ट्रेंथ बतानी है सोल्यूशन की जो 0.008 मोलर है AlCl3 का एंड 0.005 मोलर सोल्यूशन है KCl का। दोनों सोल्यूशंस को मिलाया, ठीक है, दो सोल्यूशंस लिए, ध्यान से देख लो, ये मेरा कंटेनर है, बीकर है, इसमें मैंने क्या ले रखा था, 0.008 मोलर एल्यूमिनियम क्लोराइड सोल्यूशन, ठीक है। तो यानी कि ये था हमारा। अब इस सोल्यूशन में आपने क्या डाल दिया है, इस सोल्यूशन में आपने ऐड कर दिया 0.005 molar KCl solution, KCl solution, clear है। तो यानी कि अब ये सोल्यूशन, तो अब ये जो नेट सोल्यूशन है इसकी आयनिक स्ट्रेंथ कितनी होगी ये आपको निकालना है, क्लियर है। कैसे निकालोगे? You have to calculate the ionic strength. देखिए आयनिक स्ट्रेंथ निकालने का एक फॉर्मूला मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है। क्या फॉर्मूला होता है आयनिक स्ट्रेंथ निकालने का? आयनिक स्ट्रेंथ निकालने का फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला लिखते हैं चलिए, जब तक बाकी लोग सॉल्व करेंगे। Half into summation of concentration of ith ion into charge of ith ion and उसका स्क्वायर। यही मैंने आपको फॉर्मूला कराया हुआ है या नहीं, जरा मुझे बता दीजिए। यस, 0.053 मोलर आएगा मैम। देखिए हमें क्या करना होता है सिंपली कि जितने भी हमारे पास आयंस हैं उनके लिए हम उसकी कंसंट्रेशन इनटू चार्ज का स्क्वायर जोड़ते चले जाते हैं और हमें आयनिक स्ट्रेंथ मिल जाती है। तो देखिए यहाँ पर भी कुछ वैसा ही करना है। देखिए अब AlCl3 solution है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। तो यानी कि ये डिसोशिएट होकर क्या देगा सोल्यूशन, ये आयनिक सोल्यूशन है तो Al3 positive ion plus 3 chloride ion देगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले अगर आपने 0.008 मोलर सोल्यूशन लिया है तो 0 पॉइंट लिख लेती हूँ मैं, 0.008 मोलर सोल्यूशन लिया तो एक से डिसोशिएट होकर एक आयन बन रहा है यहाँ पर, तो यानी कि 0.008 डिसोशिएट होगा तो 0.008 मोलर ही बन जाएगा। ये कितना है भाई, 3 टाइम्स है, Cl2 negative लिखा है, इसे जल्दी से नेगेटिव कर लो, राइट।
क्लियर है? तो ये यहाँ पर कितना आ जाएगा, 3 टाइम्स ऑफ this, तो 0.024 मोलर। क्लियर है? इसका 3 टाइम्स हो गया यहाँ पर। तो अब देखिए यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी आयनिक स्ट्रेंथ की AlCl3 के लिए, half into concentration of ion कितनी है कैटायन की 0.008 प्लस चार्ज का स्क्वायर, चार्ज कितना था 3, 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 9 इंटू 9। क्लियर है? प्लस दूसरा आयन कौन सा है Cl negative, इसकी कंसंट्रेशन कितनी है 0.024 इंटू चार्ज कितना है -1 है, -1 का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा +1 आ जाएगा। क्लियर है? तो जरा इसे सॉल्व कर लोगे, यस और नो। जब इसे सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू सॉल्व होकर आएगी 0.048, यही आई होगी 0.048 मोलर आई होगी ये वैल्यू सॉल्व करके आप लोगों की। ठीक है, अब इसके साथ आपके पास Cl negative ions भी हैं, KCl solution भी है, सॉरी KCl solution के लिए इजी है, कैसे निकालोगे देखिए, KCl की कंसंट्रेशन में K positive plus Cl negative मिलेगा, तो अगर 0.005 मोलर है तो यानी कि एक से एक ही बनेगा, 0.005 K positive and 0.005 Cl negative, right. तो यहाँ पर आयनिक स्ट्रेंथ का फॉर्मूला क्या आएगा, half into concentration of ion 0.005 into charge कितना है +1, +1 का स्क्वायर एंड यहाँ पर प्लस 0.005 एंड -1 का स्क्वायर करोगे तो भी 1 ही आएगा, तो हाफ कर दोगे तो एग्जैक्टली वैल्यू कितनी आ जाएगी 0.005 मोलर। तो ये हो गई आपकी आयनिक स्ट्रेंथ 2, ये हो गई आपकी आयनिक स्ट्रेंथ 1। आपको नेट रिजल्टेंट सोल्यूशन की बतानी है तो दोनों की आयनिक स्ट्रेंथ को जोड़ देंगे, यस और नो। तो ionic strength of the net solution कितनी आ जाएगी 0.048 molar plus 0.005 molar and यहाँ से 0.005 मोलर एंड यहाँ से ये वैल्यू आ जाएगी 0.053 मोलर। क्लियर है भाई? क्लियर है सभी को या नहीं? किसी को कोई डाउट है? एक से बना एक आयन, एक से बने तीन, तो 0.08 से कितने बनेंगे 0.08 इंटू 3, तो वहां से आया 0.024। क्लियर है? समझ गए? चलिए गुड। किसी को भी डाउट है तो मुझे बता सकता है इस पोर्शन में। क्लियर है भाई? Very good.
चलिए वेरी गुड, अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। Moving on to the next question. अगला क्वेश्चन ये रहा, जल्दी से करेंगे। The cell voltage of a Daniell cell. आपको एक सेल गिवन है, जरा मैं हाईलाइट कर देती हूँ अगेन यहाँ पर आप लोगों के लिए। आप लोगों को ये सेल गिवन है, I think ये सबने पढ़ा है अपना गैल्वेनिक सेल, राइट। इसके लिए आपको E not given है कितना, 1.074 1.07 वोल्ट गिवन है। अगर रिड्यूस्ड पोटेंशियल Cu2 positive से Cu का कितना है, 0.34 वोल्ट, तो आपको पोटेंशियल किसका निकालना है, रिडक्शन पोटेंशियल Zn2 positive से Zn का। ये क्वेश्चन टाइम टेकिंग बिल्कुल भी नहीं है, जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे आप सभी लोग और जल्दी से आंसर बताओगे भाई। शुरू हो जाओ। कैसे होगा ये सवाल? आसान है, डी ऑप्शन होगा मैम। देखिए सबसे पहली बात तो जिंक किस साइड है, एनोड पर है, और ये किस पर है, कैथोड पर है, राइट। तो एनोड पर अगर इसका ऑक्सीडेशन होगा तो यानी कि आपसे पोटेंशियल किसका पूछा है, कैथोड का, तो यानी कि उल्टा करोगे, एनोड पर ये पॉजिटिव होगा, तभी तो हमने इसे एनोड पर लिया, यानी कि इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा जब भी एनोड बनाया है। कैथोड पे बनाओगे तो वैल्यू नेगेटिव आएगी, तो यानी कि दो पॉजिटिव वैल्यूज तो पहले कट गई, तो थोड़ा सा आप कॉमन सेंस भी यूज कर लोगे, राइट, ठीक है। अब देखिए ई not cell किसके इक्वल होता है, 1.074 वोल्ट गिवन है। मैंने आपको बताया कैसे निकालना होता है। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लेते हैं हम एनोड का, प्लस रिडक्शन पोटेंशियल लेना है आपको किसका, कैथोड का, और इन दोनों को जोड़ देना है, यही होता है आपका ई not cell. तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल Zn से Zn plus 2 एक तरीके से, E naught of Zn से Zn plus 2 ये हमें पता नहीं है, प्लस आगे सेल कैसे है, Cu plus 2 से कॉपर बन रहा है, तो E naught of Cu2 plus से कॉपर, ये हमें ये हो गया रिडक्शन पोटेंशियल, राइट। और इसकी वैल्यू कितनी गिवन है, 1.07 वोल्ट। ये हमें पता नहीं है, ये तो हमें पता है कितना है इसकी वैल्यू, 0.34 वोल्ट गिवन है, तो 1.07 माइनस 0.34 वोल्ट करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की, राइट। तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल तो सही है, कितना आ जाएगा यहाँ से 3 एंड यहाँ से 0.73 वोल्ट, राइट। तो ये तो आया आपका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, बट एग्जामिनर ने क्या पूछा था, रिडक्शन पोटेंशियल, तो जस्ट उल्टा कर देंगे, क्या आ जाएगा, -0.73 वोल्ट। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि आपसे ऑक्सीडेशन ना पूछकर क्या पूछा गया है, रिडक्शन पूछा गया है। क्लियर है या नहीं? क्लियर है सभी लोगों को?
यस, ये वाला क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में बताना, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताओगे आप सभी लोग। लिख लो कमेंट में बताएंगे मैम, ठीक है, इसके ऊपर लिख लो कमेंट में बताएंगे मैम। ये क्यों कमेंट के लिए छोड़ा है, क्योंकि ये मैंने क्वेश्चन कराया हुआ है, राइट। हाँ, तो नेगेटिव लगा देंगे, उल्टा मतलब डिजिट्स उल्टे मत लिख देना कि 745 है तो 574 कर दिया, माइनस नेगेटिव साइन आ जाता है, ठीक है। Zn से Zn2 positive की जगह अगर Zn2 positive से Zn जाओगे तो नेगेटिव साइन आएगा, क्लियर है। इस क्वेश्चन को लिख दो कि कमेंट में बताएंगे मैम, क्योंकि ये क्वेश्चन क्लास में मैंने करा रखा है, ठीक है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पर नहीं करा रही हूँ। इसका आंसर कमेंट में बताओगे। और ये आखिरी क्वेश्चन आज का, चलिए ये क्वेश्चन बताइए, प्रीवियस ईयर है, नेट जून 2012 का सवाल है, प्रीवियस ईयर है, इसे जल्दी से सॉल्व करके आंसर बताइए क्या है। उसके बाद हम यहाँ पर आगे स्टार्ट करेंगे, जल्दी से बताएंगे आप लोग। Correct value of E naught बतानी है आपको, E versus E cell versus log M का कर्व गिवन है, आपको ई नॉट की वैल्यू बतानी है, I think correct value of E naught. देखिए आज का सेशन जिसने किया है उसने एटलीस्ट पिछले 2-3 साल के क्वेश्चन कर लिए हैं, घर जाकर इन्हें रिवाइज कर लेना, और मैंने जो पिछली भी जितनी मैराथन ली है उन सबको भी देख लेना आप लोग, तभी बेनिफिट होने वाला है। ये नहीं है कि एक दिन सेशन देख लिया, 4 क्वेश्चन लगा लिया और सोच रहे हो कि चलो बहुत कुछ आ गया, तो ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसे सब कुछ नहीं आता है। Rome was not built in a day, daily का एफर्ट है, डेली डेली पढ़ना है। चलो यहाँ पर क्या होता है, ई सेल का formula, E cell is equal to E naught cell minus 0.0591 by N। ये वैल्यू कब लेते हैं, जब हम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस लेकर चलते हैं, राइट, क्लियर है। इनटू लॉग कंसंट्रेशंस को हमने यहाँ पर स्पेसिफाई ना कर कर m से डिनोट कर दिया है। तो एक बार देखो, सिंपली इक्वेशन में E cell versus log M plot किया है, तो ये इक्वेशन किस फॉर्म में है, y is equal to m into x plus c। तो यानी कि ई not cell किसकी वैल्यू है, इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट क्या है, ई not cell. Slope किसके इक्वल है, -0.0591 बाय एन के इक्वल, राइट। तो आपसे किसकी वैल्यू पूछी थी, ई not cell, तो इंटरसेप्ट ये रहा, ये डिस्टेंस होता है इंटरसेप्ट का, तो यानी कि बी से B dash point, B से B dash point, that is the C option, ये हमें बताएगा ई not cell की वैल्यू। क्लियर है या नहीं सभी लोगों को? सभी को समझ में आ गया है या नहीं आया है? जल्दी से मुझे आंसर बता दीजिए, जल्दी से बताइए भाई, समझ में आ गया या नहीं आ गया।
Yes ma'am, चलिए। अच्छा मैम नाइट रिवीजन डेली करवा दो, ठीक है अनेका, वो मैं करवा दूंगी, नाइट रिवीजन डोज डेली करा देंगे, ओके ठीक है। तो अब हम 40,000 की सब्सक्राइबर्स की फैमिली हो चुके हैं। मैं आपको बहुत दिनों से ये बताना चाहती थी पर मेरा यूट्यूब सेशन आपके साथ अब आया, राइट। तो निरंतर सहयोग के लिए आप सभी लोगों के बहुत आभारी हैं हम, आप लोगों की वजह से ये पॉसिबल हो पाया है। एंड सून ये 50 then 1 lakh तक पहुंच जाएगा होपफुली, बहुत ही जल्दी आप लोग इसमें हेल्प करने वाले हो, राइट। सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। एंड एक हमने आप लोगों के लिए, क्योंकि अब एग्जाम नज़दीक है, तो ये आप लोगों के लिए एक you can say कि ये आप डायरेक्टली इसे स्कैन करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, और वहाँ से हमने आप लोगों के लिए लास्ट 10 ईयर के PYQs free कराए हुए हैं, फ्री स्टडी नोट्स हैं। अगर आपको स्टडी मटेरियल नहीं मिल रहा है तो byjus का कंसाइज स्टडी मटेरियल है यूनिट वाइज, और हर यूनिट वाइज डेली क्विजेज हैं, तो आप इसे जाकर एक्सप्लोर कर सकते हो। और सेशन कैसा लगा इन दी एंड मुझे बताएंगे। मैंने सर भी बोला था जी, मैंने भी बोला था, okay thank you so much, okay चलिए वेरी गुड। सभी लोग यस, सभी लोग सेशन को लाइक शेयर कर देंगे। दूसरा, पूरे रोजाना कराओ मोस्ट टॉपिक, या रोजाना आपकी पेड में क्लासेस हैं, आपका स्कोर बूस्टर कोर्स चल रहा है, 3 कोर्सेज लगातार चल रहे हैं, ठीक है। और अब ये चौथा आपकी फ्री तो डेली क्लास होती होती है, तो 4 क्लासेस तो डेली आप पढ़ ही रहे हो। और रिवीजन के लिए टाइम चाहिए या नहीं चाहिए? एक टीचर 4 एंड then दूसरे ऑर्गेनिक की भी 4, 8 classes, right. Thanks a lot, okay, very helpful session ma'am, okay Pradanya, thank you so much. सभी लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए, जो भी फीडबैक होता है वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता दिया करो, और जो एक क्वेश्चन छोड़ा है आप लोगों के भरोसे कि आप कमेंट में बताओगे, तो प्लीज़ सभी लोग आप लोग कमेंट में आंसर ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, that is it for the session, thank you all, bye bye. ध्यान रखिए अपना, एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, और मिलते हैं आप लोगों से अपकमिंग सेशन में। Thank you so much, thank you so much, take care students, take care, have a very good day.